नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अभिषेक और studyiq pcs में आप सभी का स्वागत है। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं पंजाब राज्य के, पंजाब स्टेट के current affairs और उन current affairs में स्पेसिफिकली वो होंगे जून मंथ 2024 के मेजर current affairs. आप सभी को पता होगा कि चाहे वो स्टेट पीसीएस एग्जाम हो या फिर वनडे एग्जाम ही क्यों ना हो या फिर यूपीएससी का एग्जाम क्यों ना हो, current affairs की वैल्यू बहुत ज़्यादा रहती है क्योंकि सारे सब्जेक्ट से वो लिंक्ड चीज़ें पूछी जाती हैं, इंटरलिंक्ड आपके current affairs आपसे पूछे जाते हैं, तो उसी को आगे बढ़ाते हैं और जून मंथ के जो current affairs हैं उनको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की तरीके से हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जून मंथ के current affairs हम लोग डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की तरीके से। पहला जो क्वेश्चन है वो ये है, Consider the following statements regarding the Innovative Farmer Awards 2024. किसके बारे में बात कर रहे हैं? Innovative Farmer Awards 2024 के बारे में बात कर रहे हैं, announced by the Directorate of Extension Education at Punjab Agricultural University. ठीक है, अनाउंस किया गया है इनके द्वारा। और कौन से अवार्ड्स हैं? इनोवेटिव फार्मर अवार्ड्स 2024। Uh, पहला स्टेटमेंट क्या है? The first statement says the Sardar Dalip Singh Dhaliwal Memorial Award is for self cultivating farmers. ठीक है, अवार्ड्स कौन कौन से हैं देख लीजिएगा, इसकी बात कर रहे हैं। The Sardar Dalip Singh Dhaliwal Memorial Award is for self cultivating farmers. आगे क्या लिखा हुआ है? Excelling in field crops and including a prize of rupees 5000, a plaque and a citation. ये चीजें इसमें मिलने वाली हैं। ठीक है, पहला स्टेटमेंट ये हो गया। Next statement is the Pravasi Bharatiya Award is for the farmers engaged in diversified farming systems and includes a prize of rupees 10,000, a plaque and a citation. ठीक है, यहां पर अवार्ड कौन सा है? प्रवासी भारतीय अवार्ड, ये वाला है। And the third statement says the Sardar Ujagar Singh Dhaliwal Memorial Award is for vegetable vegetable growers, vegetable growers with at least 60% of holdings in vegetables. तो ये क्वेश्चन आपके हैं और तीन स्टेटमेंट है ये वाला। इसमें अवार्ड्स के बारे में पूछा गया है। अवार्ड्स कौन सा है? इनोवेटिव फार्मर अवार्ड्स 2024। क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, which of the statements given above is are correct. कौन से ऐसे स्टेटमेंट्स हैं जो कि इसमें सही हैं? तीन स्टेटमेंट्स यहाँ पे दे दिए गए हैं, इसमें से पूछा गया है सही वाले स्टेटमेंट्स, करेक्ट वाले स्टेटमेंट पूछा गया है। ऑप्शंस है चार, इनमें से एक ऑप्शन ही बिल्कुल सही होगा। One only, two only, one and three and one, two and three. You can choose one option here. एक ऑप्शन को आप चूज कर सकते हैं और एक ही ऑप्शन सही भी होगा। You can pause this video, आपको आप ये वीडियो पॉज कर सकते हैं। पॉज करने के बाद इसका एक जो करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए आपके अकॉर्डिंग आप उसको चूज कर लीजिए। देखते हैं कि वो ऑप्शन सही होता है कि नहीं। तो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं इनोवेटिव फार्मर अवार्ड्स के बारे में।
ध्यान दीजिएगा यहाँ पर एक स्टेटमेंट जो है सेकंड वाला, वो क्या बोल रहे हैं, वो ये बोल रहे हैं प्रवासी भारतीय अवार्ड। तो प्रवासी भारतीय अवार्ड जो है is it linked with the agriculture? No I guess, right? नहीं, ये उससे लिंक्ड नहीं है। फार्मर अवार्ड से ये कहीं पे भी लिंक्ड नहीं है, क्योंकि प्रवासी भारतीयों के लिए जो अवार्ड दिए जाते हैं वो उससे लिंक्ड है ये चीज। तो ये सेकंड स्टेटमेंट जो है it is not correct. Second statement जो है ये इनकरेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये अलग अवार्ड है, इसको इस श्रेणी में दिया नहीं जाता है जो कि फार्मर्स होते हैं। सो सेकंड स्टेटमेंट ये अगर रॉन्ग है, दिस स्टेटमेंट इज रॉन्ग, तो कौन से ऑप्शंस यहाँ पे एलिमिनेट हो जाते हैं? You have to apply your mind कि कहाँ पर कौन से जो ऑप्शंस है उनको एलिमिनेट कर सकते हो और जो प्रोबेबिलिटी है करेक्ट ऑप्शंस को चूज करने की वो आप कहाँ पे बढ़ा सकते हो। तो सेकंड अगर स्टेटमेंट गलत हो जाता है तो जहां जहां पे भी सेकंड है वो गलत हो जाएगा। नाउ यू कैन अंडरस्टैंड कि भाई जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो दो जगह अवेलेबल है, तो वो तो बिल्कुल सही होगा ही होगा क्योंकि सेकंड वाला is not related to the farmers awards, ठीक है, प्रवासी भारतीय फार्मर्स से लिंक नहीं है। तो first statement is correct only क्योंकि फर्स्ट दोनों में अवेलेबल है। Now you have made the 50% probability, या तो ऑप्शन फर्स्ट सही होगा, ए ऑप्शन सही होगा, या तो सी ऑप्शन सही होगा। It means you have made the 50% probability. अभी तक आपके पास चार ऑप्शंस थे, चार ऑप्शंस में you have you had the 25% की प्रोबेबिलिटी चूज करने की सही ऑप्शन को। अभी क्या हो गया है, या तो आप ये ऑप्शन चूज करोगे या तो आप सी ऑप्शन चूज करोगे। प्रोबेबिलिटी आपकी 50% हो गई है करेक्ट ऑप्शन को चूज करने की, ठीक है। इस तरीके से आपको चीजें एलिमिनेट करनी है और एलिमिनेट करके आप लोग चूज कर सकते हो सही ऑप्शन। आई होप आप सभी लोगों ने जो करेक्ट ऑप्शन आपकी तरफ से है उसको चूज कर लिया होगा। यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन जो है वो कौन सा है, सी ऑप्शन करेक्ट है। One and three is the correct thing. Solution देखते हैं इसका, सी ऑप्शन आंसर सी, जो ऑप्शन सी है वो बिल्कुल इसका सही आंसर है। देखते हैं सोल्यूशन क्या है। Punjab government strengthens bond between farmers and scientists, ठीक है। पंजाब गवर्नमेंट रोल जो है साइंटिस्ट्स का और फार्मर्स का जो लिंक करके वो बहुत इंपॉर्टेंट है पंजाब स्टेट में। Research and development, research and development इस फील्ड में डेफिनेटली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बिकॉज पंजाब स्टेट एक ऐसा स्टेट है जो कि पूरे भारत देश के लिए फूड सिक्योरिटी को प्रोवाइड करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है। ये क्या प्रमोट करते हैं, इन दोनों का जो समागम है, इन दोनों का जो एक स्ट्रेंथन किया गया है बॉन्ड को, इससे होगा क्या, इससे होगा क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन को प्रमोशन, ठीक है। एक कृषि का विविधीकरण, हिंदी में बोलते हैं कृषि विविधीकरण, मतलब अलग अलग टाइप की जो क्रॉप्स हैं उनको लगाना है, एक ही नहीं है कि भाई मोनोक्रॉपिंग करते चले गए, बहुत सालों तक ऐसा होता जा रहा है, उसको अवॉइड करना एंड शिफ्ट करना अदर क्रॉप्स की तरफ, तो इसको बोलते हैं क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन। इससे होगा क्या, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन प्रमोट होगा। इसमें क्या किया गया है, इसमें अवार्ड दिए गए हैं फार्मर्स को, तो इसमें ऑनर किया गया है फार्मर्स के हार्डवर्क को ऑनर किया गया है इन अवार्ड्स में। Directorate of extension education at Punjab agricultural university PAU, Punjab agricultural university, उन्होंने अनाउंस किए हैं इनोवेटिव फार्मर अवार्ड्स 2024। ये तो क्वेश्चन का स्टेटमेंट ही है, अब किसने किया है ऐसे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं आपके एग्जाम में, तो आप समझ लीजिएगा। डायरेक्टरेट ऑफ एक्सटेंशन एजुकेशन जो है पीएयू में, पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी में, उन्होंने अनाउंस किए हैं इनोवेटिव फार्मर अवार्ड्स 2024। अब देखते हैं अवार्ड्स के बारे में क्या स्टेटमेंट लिखा हुआ है। रिकॉग्नाइज एंड सेलिब्रेट, इससे होगा क्या, इससे रिकॉग्नाइज किया जाएगा उन फार्मर्स के अचीवमेंट्स को, उन फार्मर्स के वर्क्स को, एंड सेलिब्रेट किया जाएगा इन अवार्ड्स के थ्रू कि भाई जो काम कर रहे हैं वो लोग एग्रीकल्चर की फील्ड में, एग्रीकल्चर में, हॉर्टिकल्चर में एंड रिलेटेड एंटरप्राइजेस में, ठीक है। इससे इन अवार्ड से इन फार्मर्स के जो कि इस फील्ड में काम कर रहे हैं उनके जो अचीवमेंट्स हैं, उनके जो वर्क्स हैं, उनको क्या किया जाएगा, रिकॉग्नाइज किया जाएगा और सेलिब्रेट भी किया जाएगा। बिल्कुल ठीक बात है। इवेंट कहाँ पे था ये? Awards to be presented at PAU Kisan Mela, Punjab agricultural university Kisan Mela in September 2024। ठीक, सितंबर 2024 में ऐसा होगा। नॉमिनेशन जो है वो वाला काम अभी हो चुका है और सितंबर में ये अवार्ड दिए जाएंगे। Awards to be presented at the PAU Kisan Mela in September 2024, जो कि अभी होगा। ठीक है, तो पहला और तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही था ये वाला। First and third statement is correct. यहाँ पर सेल्फ कल्टिवेटिंग फार्मर्स के लिए है Sardar Dalip Singh Dhaliwal memorial award and the Sardar Ujagar Singh Dhaliwal memorial award. ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है for the vegetable growers. Next question पे आते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। This question says, now consider the following statements regarding the award received by Chandigarh police for the fastest passport verification process. ऐसा प्रक्रिया है कि जब भी आप पासपोर्ट बनवाने जाते हो तो पुलिस वेरिफिकेशन जरूरी होता है। डेफिनेटली इट्स अ प्रोसेस, ये प्रोसेस होना चाहिए, पासपोर्ट वेरिफिकेशन प्रोसेस होना चाहिए, पूरे देश में ऐसा होता है। बट पंजाब में इसके बारे में इनको अवार्ड भी मिल चुका है। ठीक है, consider the following statements regarding the award received by, award receive किया गया है चंडीगढ़ पुलिस ने रिसीव किया है for the fastest passport verification process. ठीक है, 2023-24 में, ध्यान दीजिएगा 2023-24 में fastest passport verification PV process में। स्टेटमेंट क्या है? The first statement says Chandigarh police was awarded the top position for the fastest passport verification process by the Ministry of External Affairs. चलो, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स देगी ये इस अवार्ड को, ऐसा स्टेटमेंट है। ये सही है या फिर गलत है, ये आपको चूज करना है। The second statement says Himachal Pradesh and Delhi were ranked second and third respectively. Now हमारे पास दो और जगह हैं, तो एक दो और पार्ट है, एक स्टेट है, एक है यूनियन टेरिटरी। उनकी क्या पोजीशन है ये आपको चूज करके बताना है कि this statement is correct और रॉन्ग। ठीक है, करेक्ट या फिर इनकरेक्ट। हिमाचल प्रदेश है और दिल्ली है, सेकंड और थर्ड के लिए वो रैंक किए गए हैं। Third statement says the award was presented at the regional passport office conference in Mumbai. वहां पर इस अवार्ड्स को दिया गया है। तीन स्टेटमेंट है आपके पास, आपको चूज करना है इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग कि कौन कौन से स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। Which of the statements given above is not correct पूछा गया है। पहली बात तो ध्यान दीजिएगा, कई बार ऐसा होता है कि not correct पूछा जाता है, आपका जो अनकॉन्शियस मतलब सबकॉन्शियस माइंड में आपके हमेशा रहता है कि भाई इस करेक्ट जो है उसी को पूछा गया होगा। ध्यान दीजिएगा वर्डिंग्स क्या है क्वेश्चन की। This is the question statement, ये तो ऐसे जनरल स्टेटमेंट्स है, इनके इनको इनके बारे में आपको चूज करना है ऑप्शंस में, लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है इस स्टेटमेंट में इसको आपको समझना होगा कि ये क्या है। कहीं पे आपको not correct पूछा जाएगा तो आपको नॉट गलत वाले जो स्टेटमेंट्स होंगे ऊपर दिए हुए वो चूज करना होगा। So here we have four options, one only, one and two only, two and three only and one and one, two and three. आपको चूज करना है इनमें से करेक्ट ऑप्शन, एक ऑप्शन नहीं, only one option is correct है, एक ही ऑप्शन सही है। आपको बताना है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट्स, तीन स्टेटमेंट्स हैं, उनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो सही है। I hope आप सभी लोग जानते होंगे, नहीं जानते हैं तो आप टाइम ले लीजिए, इस वीडियो को पॉज कर दीजिएगा और करेक्ट ऑप्शन को चूज कर लीजिए। I tell you the correct option afterwards. तीन स्टेटमेंट है यहाँ पे, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स वाला। चलो यहाँ पर एक स्टेटमेंट जो है जहां पर गलती हो सकती है क्रिएट करने में, वो क्या हो सकती है, प्लेस के बारे में। ठीक है, आप समझ पा रहे होंगे पासपोर्ट वाला जो कार्य होता है, पासपोर्ट वाला जो काम होता है वो कौन करेगा, वो बेसिकली मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल, ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स वाला जो काम है वो समझ सकते हैं कि हाँ it is linking, ऐसा हो सकता है कि हाँ भाई जुड़ रहा है, इनका जो काम है वो बिल्कुल सही जुड़ रहा है। हिमाचल प्रदेश एंड दिल्ली, ऐसा हो सकता है कि इनके जो पोजीशन है वो चेंज कर दी गई हो। ये, ये आपके, अगर आपने पढ़ी है चीज़ें तो आप डेफिनेटली कर लोगे, नहीं पढ़ी है तो यहाँ पर चेंज हो सकती है। थर्ड स्टेटमेंट जो है वहां पर मुंबई दिया है तो प्लेस चेंज हो सकता है, ठीक है, या, या तो मुंबई होगा या तो कोई और पंजाब में कोई जगह होगी, या फिर इधर चंडीगढ़ भी हो, हो ही सकता है क्योंकि चंडीगढ़ पुलिस के बारे में बात हो रही है, और कोई अदर सिटी हो सकती है। यहाँ पर आपको चूज करना था करेक्ट ऑप्शन, मैं बता देता हूँ इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट वाला है। इसमें पहला ऑप्शन, पहला स्टेटमेंट और दूसरा स्टेटमेंट दोनों इसमें सही हो जाते हैं, तो option B, option B is correct है, ऑप्शन बी is correct है। यहां पर मिला है one two one and two only. जो थर्ड स्टेटमेंट है वो इस प्लेस की जगह से, इस प्लेस की जगह से रॉन्ग हो गया है, ठीक है, थर्ड स्टेटमेंट ये वाला रॉन्ग है। First and second statement are correct here, B option is correct. देखते हैं solution. Chandigarh police was awarded top position for the fastest passport verification process 2023 and 2024। ये तो क्वेश्चन स्टेटमेंट ही है, बिल्कुल सही भी है। चंडीगढ़ पुलिस को अवार्ड भी मिल चुका है इस बार और ये टॉप पोजीशन पे है, फर्स्ट पोजीशन इसको मिली है पूरे इंडिया में, पूरे इंडिया में in all the states, in all the union territories in all the states, in all the UTs, it has achieved the first position, top position. Next देखते हैं, highlights, it highlights the efficiency, ये एफिशिएंसी और डेडिकेशन को दिखाता है पासपोर्ट प्रोसेसिंग में, which is happening in Chandigarh. Chandigarh police का ये काम है कि भाई वो पुलिस वेरिफिकेशन जो है बिल्कुल टाइमली करे और बहुत जल्दी करें, क्विकली, जैसे ही फाइल आती है वैसे ही वो प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो एफिशिएंसी को दिखाता है, ठीक है, कार्यशीलता जो है उनकी उसको दिखाता है। साथ में डेडिकेशन, डेडिकेशन मतलब तत्परता को दिखाता है कि कितनी जल्दी वो प्रोसेस को काम कर, आ, करते हैं, पूरे भारत में ऐसा है, ठीक है। पोजीशन वाइज क्या है ranking, first is Chandigarh, second is Himachal Pradesh and third is Delhi. हमारी जो राजधानी है पूरे भारत की दिल्ली, इतने सारे लोग रहते हैं, अगर वहां पर थर्ड पोजीशन भी आ जा रही है यूटी की तो आप बहुत बड़ी बात है, अच्छी बात है दिल्ली के लिए भी। Chandigarh is at the first position, ये तो हमने देख लिया। इसके बाद देखते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स किसने अवार्ड किया है, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने अवार्ड किया है। फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, right, it was the first statement, yes, ministry of external affairs. अब आते हैं सोल्यूशन में, presented certificate of recognition at regional passport office conference in New Delhi. It is not in Mumbai, it was not held in Mumbai, it was held in New Delhi. ये नई दिल्ली में हुई एक कॉन्फ्रेंस थी जहां पर इस रिकॉग्निशन दिया गया है, सर्टिफिकेट ऑफ रिकॉग्निशन दिया गया है चंडीगढ़ पुलिस को, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका जो बी ऑप्शन था वो बिल्कुल सही था। थर्ड स्टेटमेंट मुंबई की वजह से यहाँ पे गलत हो गया, ये था हमारा न्यू दिल्ली। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है consider the following statements regarding the registration of Trichoderma asperellum. Trichoderma asperellum और उसके जो स्पेसिफिकेशन है that is written here 2% WP. Consider the following statement regarding the registration of Trichoderma asperellum. ये बहुत इंपॉर्टेंट था, current affairs में आया भी था ये चीज, ये इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है, because it is linked with the Punjab Agriculture University and news में था और हम लोग स्टेट की current affairs पढ़ रहे हैं, तो स्टेट की current affairs में अगर यूनिवर्सिटीज का कुछ रोल है current affairs में तो definitely it is a linking topic. ये लिंक कर रहा है एकेडमिक पार्ट को और कॉमर्शियल पार्ट को भी बाद में, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। First statement is Punjab Agriculture University registered Trichoderma asperellum with the Central Insecticides Board and uh, Registration Committee CIBRC to manage foot rot disease in basmati rice. It's a very important question. You can expect this question in any uh, you can say uh, state PCS exam or one day exams. ठीक है, किसके लिए basmati rice? We will see कि ये बिल्कुल सही है बासमती के लिए है या फिर किसी और के लिए है। कौन से डिजीज की बात कर रहा है? Foot rot disease.
किसने दिया है, किसने किया है ये काम? पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी ने किया है। किसके बारे में किया है? ट्राइकोडर्मा एस्पर्लम के बारे में बात हो रही है अभी, ठीक है। और कौन सा पार्ट है यहाँ पे, किसको, किसके साथ किया है? Central Insecticides Boards and Registration Committee CIBRC। इतनी सारी फैक्चुअल चीजें हैं। एग्जामिनर क्या कर सकता है यहाँ पे, इसमें से कुछ भी एक चीज चेंज कर दी, the statement will be wrong. This statement is correct here by the way, this statement is correct. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। Punjab Agricultural University PAU registered Trichoderma asperellum with the Central Insecticides Boards and Registration Committee CIBRC to manage foot rot disease. Important है, फुट रॉट डिजीज इंपॉर्टेंट है। लिंक किससे होती है ये? ये होती है बासमती राइस से। This is the correct statement. इतनी सारी चीजें यहाँ पर हैं, कॉम्प्लेक्स हो जाता है क्वेश्चन, इस वजह से सिंपल बनाया गया है इसको, और it is a correct statement also. याद कर लीजिए इस चीज को कि कौन सी, कौन सी यूनिवर्सिटी है और कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, CIBRC है, and the what is the product, Trichoderma asperellum. And the basmati rice से यहाँ पे लिंक करना ये काफी इंपॉर्टेंट है फुट रॉट डिजीज को। Second statement is basmati rice is valued for its aroma and flavour. It is very important, I think आप लोग जानते भी होंगे बासमती राइस के लिए तो फेमस ही है Punjab, for its aroma and flavour, right, holding a significant share in the global market. We are exporting it also, हम एक्सपोर्ट करते हैं, हमारा भारत देश से बहुत ही ज्यादा एक्सपोर्ट भी होता है बासमती राइस। तो this statement is also correct here, this statement is also correct here. Which of the statements given above is correct? The question is asking correct thing, सही चीज पूछी जा रही है। तो चारों ऑप्शंस में से one only, two only, both one and two and neither one not two में सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, सी ऑप्शन, राइट। वेल चलो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखते हैं सोल्यूशन इसका। पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? लुधियाना में है। लुधियाना में it registers Trichoderma asperellum with the Central Insecticides Boards and Registration Committee CIBRC to manage the foot rot disease in basmati rice. This is the correct statement. This thing is very important. कौन सा प्रोडक्ट है, कौन सा राइस है, ये इंपॉर्टेंट है, कौन सी डिजीज का नाम पूछा गया है उसके बारे में है, और कौन सा प्रोडक्ट है, ट्राइकोडर्मा एस्पर्लम। बार बार मैंने इस वर्ड का यूज किया है इस वीडियो में, I hope आप सभी लोगों को याद भी हो गया होगा। Where is the Punjab Agriculture University? It is in Ludhiana. Ludhiana. चलो इसके कुछ देखते हैं इंपॉर्टेंस क्या है बासमती राइस की। Valued for its aroma and flavour, the second statement was correct. Aroma, इसकी खुशबू और जो फ्लेवर है, इसका जो स्वाद आता है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, विश्व भर में प्रसिद्ध है, जीआई टैग भी मिल चुका है इसको। Significant share in the global market, we are exporting it, हम एक्सपोर्ट करते हैं, हम निर्यात करते हैं, इसका निर्यात किया जाता है इसको, और निर्यात करते हैं हम वेस्टर्न कंट्रीज में, जहां पर बहुत अच्छी एक प्रोडक्ट मिलता है, बहुत अच्छा एक इसका वैल्यू मिलती है हमारे इंडियन जो किसान हैं उनको भी, और बहुत अच्छा एक हम कह सकते हैं कि ग्लोबल मार्केट शेयर में अगर वैल्यू है इसकी तो प्रोडक्ट के तौर पर हमारे भारत की पहचान भी होती है, ठीक है, भारत की पहचान होती है इसमें। डिमांड क्या है इसकी? Increasing cultivation area requires robust disease management, ये एक डिमांड है इसकी। इसी वजह से ऐसा हुआ है कि जो यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर्स होते हैं और जो साइंटिस्ट हैं, उनका ये काम रहा है कि वो इसके बारे में कुछ कंट्रीब्यूशन करें एंड डिजीजेस जो होती हैं उनसे बचाया जाए, रोबस्ट डिजीजेस जो हैं इनसे बचाया जाए। इस बासमती राइस को मैनेज करना है, मैनेज करने वाली जो स्ट्रेटजीज होती हैं उसको बनाया गया है। और फुट रॉट डिजीज के लिए बनाने का जो प्रोडक्ट था ये वाला, ये माइक्रोडर्मा ट्राइकोडर्मा, तो ट्राइकोडर्मा एस्पर्लम ये प्रोडक्ट था, इसका नाम याद कर लीजिएगा बस। एक्सपोर्ट किया जाता है, ये सब तो आपको क्लियर है कि डिमांड भी इसकी अच्छी खासी रहती है। नाउ ये coming to the question four, चौथा क्वेश्चन है हमारा, what is the total capacity, capacity पूछी गई है इसमें, what is the total capacity of the new solar power plants being developed in Bathinda district. Bathinda जिले में बनने वाले सोलर प्लांट, सौर ऊर्जा के जो प्लांट्स हैं, जो डिवाइस लगाई गई है वहां पे, उन सबकी टोटल कैपेसिटी कितनी है। कैपेसिटी, ऐसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं, ठीक है, डायरेक्टली चार इसमें सिंगल लाइनर स्टेटमेंट रहता है और इसमें पूछा जाता है आपसे कि कौन सा जो स्टेटमेंट, कौन सा जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो फिर नहीं हो पाएगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस में probability is 25% to choose the correct option. 25% की प्रोबेबिलिटी है आपके पास, नहीं पढ़ा है तो फिर नहीं हो पाएगा। इस वजह से आपको ये चीज देखनी पड़ेगी कि कौन सा सही है, करेक्टली इसको कवर करना है, अचीव करना है। चारों में से we have four options, 8 megawatt, 10 megawatt, 12 megawatt and 15 megawatt. अगर आपको पता है तो you can choose the correct option by pausing this video. मैं आपको बताने वाला हूं कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। The here the correct option is C option and it is 12 megawatt. Bathinda district में, भटिंडा जिले में टोटल कैपेसिटी, टोटल क्षमता जो लगेगी न्यू सोलर पावर प्लांट की वो होगी 12 मेगावाट की। Will see the solution also. Option C is correct. Punjab government is expanding solar power infrastructure to reduce the carbon footprint. Carbon footprint बताइए, भारत देश का क्या विश्व स्तर पे जो कार्बन फुटप्रिंट को कम करने का एक उद्देश्य बनाया गया है वो क्या है, बताइए आप। Here the Indian aim is, India का क्या एम है कार्बन फुटप्रिंट को कम करने का, वो है 2070, 2070। और वर्ल्ड का, और वर्ल्ड में मतलब मेजर जो इकोनॉमीज हैं और डेवलप्ड इकोनॉमीज हैं और मेजरली हम कह सकते हैं कि वेस्टर्न कंट्रीज जो हैं उनका कितना है 2050, 2050 तक उन्हें कार्बन फुटप्रिंट को कम करना है, ठीक है, न्यूट्रल स्टेज में ले जाना है, कार्बन न्यूट्रल बनना है।
तो कार्बन न्यूट्रलिटी के लिए ये ईयर्स डिसाइड किए गए हैं। इंडिया ने बोला कि अभी हम तो डेवलपिंग स्टेज में हैं और राइट हमारा जो पर कैपिटा कार्बन फुटप्रिंट है वो बहुत कम है rather than these countries which are developed and they are in the European part and they are in the Americas. तो वहाँ पर कम, वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा है, है पर कैपिटा कार्बन फुटप्रिंट। तो कार्बन न्यूट्रलिटी के लिए ये these are the years, इसको ध्यान रख लीजिएगा। वर्ल्ड का है it is two fifty, twenty fifty and India का है ट्वेंटी सेवेंटी। तो Punjab government is expand, is expanding solar power infrastructure to reduce the carbon footprint and enhance what? Enhance the energy sustainability in agriculture. Everywhere we have seen कि भाई गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की हो चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की हो, दे ऑल वांट कि हम शिफ्ट हो जाएं फ्रॉम द जो कि हमारा पेट्रोलियम वाला पार्ट था, जितने भी ईंधन होते हैं उनसे टू द सोलर पावर और we can say the renewable energy part. तो हम नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज से हम जा रहे हैं, शिफ्ट हो रहे हैं रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज की तरफ, या फिर हम बोल सकते हैं गैर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की तरफ से हम शिफ्ट हो रहे हैं, हम उस उसको छोड़ते जा रहे हैं और हम शिफ्ट होते जा रहे हैं नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों को यूज करने के लिए। किसमें? एग्रीकल्चर में, कृषि में भी इसका उपयोग किया जा रहा है। ठीक है, इसके लिए तो ये हमने कैपेसिटी कितनी है इसकी? 12 मेगावाट है। भटिंडा जिले में लगाए जाएंगे सोलर पावर प्लांट, 12 मेगावाट इसकी कैपेसिटी है जो मैंने बताया आपको, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट था। 4 मेगावाट सोलर पावर प्लांट कहाँ पे, इसमें करंट प्लांट कहाँ पे है? तरखनवाला में, विलेज कहाँ पे? भटिंडा में। और ये ग्रिड कनेक्टेड पूरा रहेगा। Estimated annual production is 6.65 million units, ठीक है, 6.65 मिलियन यूनिट्स। तो ग्रिड कनेक्टेड थिंग ये आपको समझना पड़ेगा कि क्या चीज़ है, क्योंकि जितने भी एनर्जी जनरेट होगी सोलर पावर पैनल से, और पैनल्स जो होते हैं वो कनेक्टेड रहेंगे ग्रिड से। कई बार ऐसा होता है कि एनर्जी सेविंग हो जाती है, मतलब इतना कंजम्पशन भी नहीं हो पाता है जितना कि उस जगह कृषि में लगने वाला होता है। तो it can be, if it is connected to the grid part, तो ये पास भी हो सकती है आगे की तरफ, जहां पर रिक्वायरमेंट है वहां पर बिजली को यूज भी किया जा सकता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है grid connected solar power plants के लिए। And the capacity here is 12 megawatt, 12 megawatt की इसमें कैपेसिटी यूज होगी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा, इसी में देखते हैं कि ऑपरेशनल क्या होने वाला है, फ्यूचर प्रोडक्ट्स में क्या है। ऑपरेशनल कब तक हो जाएगा? जून 2025 तक हो जाएगा, लगभग एक साल अभी लग जाएगा होते होते। इन्वेस्टमेंट 50 करोड़, 50 करोड़ का इसमें इन्वेस्टमेंट किया गया है। एंड लोकेशन कौन कौन सी है इसमें? भागीबंदर, शेरगा और कोठे मौलाना विलेज। ठीक है, ये सब जगहों के नाम है। ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हैं, इतना याद करने की ऐसा ज़रूरत नहीं है कि कहाँ कहाँ पे होगा, बट फिर भी अगर आपने पढ़ लिया है तो आप पंजाब स्टेट के लिए ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि कहाँ कहाँ पे डेवलपमेंट हो रहा है टुवर्ड्स द नवीकरणीय या फिर renewable energy sector. Next question पे आते हैं। What percentage of ground water blocks are depleted? Depleted की बात हो रही है, ग्राउंड वाटर ब्लॉक्स जो है वो डिप्लीट हो गए हैं, समाप्त हो गए हैं due to the intensive agricultural agriculture in Punjab. Punjab राज्य में बहुत ही ज़्यादा एक अति जो की जाती है कृषि में, ठीक है, इंटेंसिव मतलब कि बहुत ज़्यादा अत्यधिक दबाव पड़ता है जब इन फैक्टर्स पर, इरिगेशन वाले फैक्टर्स पर, ठीक है, ग्राउंड वाटर के ब्लॉक्स जो हैं वो डिप्लीट हो गए हैं इंटेंसिव एग्रीकल्चर से। कहाँ पे? पंजाब राज्य में। क्यों हो रहा है ऐसा? क्योंकि एग्रीकल्चर में डिमांड बहुत ज़्यादा है, इरिगेशन के लिए डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो इसमें अंडरग्राउंड वाटर का यूज भी किया जाता है। तो ऑप्शंस क्या हैं आपके पास? ए ऑप्शन है 60%, बी ऑप्शन is 70%, C is 80% and D is 90%. तो which option is correct? You can pause the video and you can choose the correct option here. I will tell you the correct option. Pause कर दीजिए, हम बताते हैं। What percentage of ground water क्या हो सकता है? इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है? 80%। C option is correct here. 80% is जो है वो ग्राउंड वाटर ब्लॉक्स जो है वो डिप्लीट हो चुके हैं due to intensive agriculture in Punjab. Will see the solution here. Option C is correct, right? Option C is correct. 20 out of 23 districts in Punjab face severe water scarcity. 20 out of 23. You can see the number. I hope आप सभी लोग भी कभी ना कभी इस चीज़ को फेस करते होंगे, क्योंकि आप लोग भी इन पंजाब स्टेट से ही बिलोंग करते हो। तो प्लीज़ देख लीजिएगा कि क्यों ऐसा हो रहा है। तो agriculture is the major factor, agriculture is the major factor. कृषि एक ऐसा मेजर फैक्टर है, एक ऐसी डिमांड यहाँ पे जनरेट हो रही है वाटर की, जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है कि ग्राउंड वाटर जो है वो उसका लेवल डिप्लीट होता जा रहा है। Demand is very high in agriculture for this water. Ground water depletion, over 80%, 80% of the ground water blocks are depleted due to the intensive agriculture. It's very high number, बहुत ज़्यादा नंबर है ये 80%. ठीक है, you can expect in the future after 20 to 30 years what will happen, क्या होने वाला है 20 से 30 साल बाद। असेसमेंट के तौर पे 117, 117 out of 153 blocks categorized as over exploited. You can see the number here. 153 में से 117 they are over exploited, बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है उसका, बहुत ज़्यादा। ठीक है, तो यहाँ पर सरकार को भी, यहाँ पर लोगों को भी, और यहाँ पर कृषि में लगे हुए लोग जो हैं, और ऊपर से ये आता है, ऊपर से ऑर्डर जो है वो सब चीज़ें ऊपर से आती हैं। ऑर्डर क्या मतलब, अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना है तो वो चीज़ें तो ऊपर से ही आएंगी। किसान हर चीज़ नहीं कर सकते, वो तो एक एट the end बिल्कुल ऑन the ground level पे काम करने वाले लोग होते हैं। लेकिन फिर भी ये जो चीज़ें हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर जो बनता है वो कहाँ से बनता है? वो ऊपर से बनता है, सरकार का ये काम है। 4 critical, 15 semi-critical and 17 safe blocks are there, and the annual groundwater extraction is लगभग 28 billion cubic meter, 28.02 billion cubic meter. It's a very big number. इतना ज़्यादा कंजम्पशन होता है, वो भी पंजाब राज्य में, जो कि कंपैरेटिवली एक छोटा राज्य है। और मेजरली उसमें आप देखते हैं कि जो ऊपर वाले जो पार्ट हैं, ऊपर वाले जितने भी जिले आते हैं, and they are we can say वो कृषि प्रधान तो नहीं हो सकते क्योंकि वो आर वो बेसिकली शिवालिक से टच होने वाले आपको जो जिले पड़ते हैं वो पंजाब में पड़ते हैं। और हम ये भी देखते हैं कि कुछ पार्ट जो है वो पहाड़ियों से भी जुड़ा लगा हुआ है, कुछ पार्ट जो है वहाँ पे नहरें तो है ही, नेचुरल रिवर्स भी आ रही हैं, रावी है, ब्यास है, सतलुज भी जा रही होती है, उसके बाद भी ऐसा है, ठीक है, उसके बाद उनसे इरिगेशन भी होता है उन सारी रिवर्स से, सतलुज से तो इरिगेशन होता ही है because it's a western river, sorry eastern river है ये वाली। हमारे भारत देश में हम इसमें कितना भी बांध जो है बना सकते हैं और इसमें हम लोग कैनाल्स भी बना सकते हैं, उसके बाद भी इतना ज़्यादा ओवर एक्सप्लॉइटेशन है। You can see the number irrigation के लिए कितना ज़्यादा है, ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन का it is 28.02 billion cubic metre, it's a very big number. So 80% of the ground water blocks are depleted due to this intensive agriculture. This was the question and the C option here is correct, right? C option here is correct, 80%. Next question पे आते हैं हम लोग। This is a very factual statement. Which cities in Punjab are being considered for the metro systems according to the feasibility studies? ठीक है, मेट्रो सिस्टम्स के लिए कौन सी ऐसे शहर हैं जो कि जिन पर विचार किया जा रहा है, ठीक है, कंसीडर किए गए हैं मेट्रो सिस्टम्स के लिए। सिटी वाइज, सिटी वाइज जो आ, आ, इसमें ट्रांसपोर्टेशन होता है उसके लिए, फिजिबिलिटी स्टडीज के लिए। We have four options here: Chandigarh, Bathinda, Pathankot, Moga and Firozpur, Mohali, Amritsar, Ludhiana, Jalandhar and Patiala. C option is Hoshiarpur, Kapurthala, Muktsar, Ropar and Sangrur, and D option is Barnala, Faridkot, Fatehgarh Sahib, Gurdaspur and Nawanshahr. We have four options and you have to choose one option. Uh, the correct option here is, you can pause this video and choose the correct one. I'll tell you, the B option here is correct. B option here is correct. Mohali, Amritsar, Ludhiana, Jalandhar and Patiala. This is the correct option जो कंसीडर किए गए हैं मेट्रो सिस्टम्स के लिए और वहां पे मेट्रो चल सकती है। पंजाब, बी ऑप्शन इज करेक्ट है। Punjab government addresses traffic congestion. This was seen recently, बहुत ज्यादा ऐसा भी स्टडी होती रहती है, ठीक है, स्टडीज भी होती रहती है, यूनिवर्सिटीज़ का भी इसमें रोल रहता है, साइंटिस्ट का भी इसमें रोल रहता है कि क्या चीज़ें ऐसी हैं जो कि की जाएं, गवर्नमेंट का भी इसमें इंटरेक्शन रहता है, ठीक है, तो हर लेवल पे चीज़ें होती हैं, इसमें स्टडीज़ भी होती रहती हैं। उसी में से ट्रैफिक कंजेशन बहुत ज़्यादा होता जा रहा है, कई सालों से ऐसा भी देखा गया है, तो वहाँ पर मेट्रो सिस्टम्स के लिए, अर्बन ट्रांसपोर्टेशन के लिए, ठीक है, अर्बन ट्रांसपोर्टेशन इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए क्या चीज़ किया जाए, तो कौन से ऐसे शहर चूज किए जाएं, कौन से ऐसे सिटीज़ चूज किए जाएं, उनके बारे में ये स्टडी की गई है। कौन कौन से इसमें सिटीज आते हैं? बी ऑप्शन के अकॉर्डिंग मोहाली, अमृतसर, लुधियाना, जालंधर और पटियाला आते हैं अर्बन ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, which is, we know that it is a metro system. Like in Delhi we have Delhi Metro Rail Corporation, DMRC, और फ्यूचर में जहां जहां पर भी अर्बन ट्रांसपोर्टेशन इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा वहां वहां पे ये मेट्रो सिस्टम्स जो है वो बनते जाएंगे। You have seen the B option, कौन कौन सी सिटीज थी।
तो these cities are there, metro systems होंगे यहाँ पर, फीजिबिलिटी स्टडीज करी गई है यहाँ पे, Ludhiana, Jalandhar, Amritsar, Mohali and Patiala. Transport system में mass rapid transit, transit, mass rapid transit MRT for high traffic cities like Ludhiana, यहाँ पे डिसाइड किया गया है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स के ऑप्शंस हैं। And metro light for moderate traffic cities, metro light ये भी एक कॉन्सेप्ट लाया गया है मेट्रो लाइट का, ये है फॉर द मॉडरेट ट्रैफिक, ये मॉडरेट के लिए हो जाएगा और ये रैपिड वाला हो जाएगा हाई ट्रैफिक सिटीज के लिए। तो हाई ट्रैफिक सिटीज के लिए क्या है, रैपिड, मास रैपिड ट्रांसपोर्ट, इसमें क्या है मेट्रो लाइट, राइट वाला है मॉडरेट ट्रैफिक के लिए, ठीक है। B option is correct in this question. Next question पे आते हैं। Next question says how many ethanol distillation, ethanol distillation plants are the operational, operational in Punjab. हमारे पंजाब राज्य में कौन से इथेनॉल डिस्टिलेशन प्लांट, ठीक है, इथेनॉल डिस्टिलेशन प्लांट्स हैं करंटली ऑपरेशनल हैं जो कि पंजाब में। We have four options, two four six eight. क्या होगा इसका ऑप्शन, क्या होगा इसका सही ऑप्शन, आप चूज कर सकते हैं। B option here is correct, B option here is correct, this one four is correct only, ठीक है। हमारे पंजाब स्टेट में we have four ethanol distillation plants. Directly ऐसा पूछा जा सकता है कि कितने हैं इथेनॉल डिस्टिलेशन प्लांट्स, तो वो है चार। सोल्यूशन देखते हैं। B option, Punjab attracts ethanol distillation plants due to abundant agricultural law, ठीक है। आपने देखा होगा कि हमेशा न्यूज में भी रहता है कि जैसे अभी अक्टूबर आते जाएगा वैसे वैसे होगा कि भाई पराली जलाई जाती है, एलिगेशन लगाता है दिल्ली भी कि आ, हमारे यहाँ जो जितना भी पोल्यूशन हो रहा है, स्मॉग की कंडीशन हो रही है, it is due to the western UP, Haryana and Punjab. तो ऐसे इंक्लूड किया जाता है पंजाब को भी, क्योंकि पंजाब की बात ऐसे बोलते हैं कि एग्रीकल्चरल रॉ मटेरियल जो है वो बहुत ज़्यादा है, अबंडेंट है, अबंडेंट मात्रा में है, and which can be used for the ethanol production, ठीक है। इथेनॉल प्रोडक्शन में इसका यूज किया जा सकता है। जैसे पराली होती है ना, जितना भी प्रोड्यूस होता है रॉ मटेरियल जो निकलता है एक्सक्रीटा के तौर पे, जो हम कह सकते हैं कि किसी भी कृषि का, किसी भी फसल का, तो अबंडेंट मात्रा में, बहुत ज़्यादा मात्रा में एग्रीकल्चरल रॉ मटेरियल मिलता है कहाँ पे, पंजाब में, राइट, बिल्कुल सही भी बात भी है। और इसका यूज किया जा सकता है कहाँ पे, इथेनॉल डिस्टिलेशन प्लांट्स में, ठीक है। इथेनॉल डिस्टिलेशन, इससे होगा क्या, इससे एक तरीके से एनवायरनमेंट पे, ठीक है, एक एनवायरनमेंट पर असर भी पड़ेगा, ठीक है, उनको जलाया नहीं जाएगा, जलाने से पोल्यूशन जो है, एयर पोल्यूशन, वो भी नहीं फैलेगा। तो ये अच्छी चीज़ है, विन विन सिचुएशन है। तो इससे क्या हो सकता है, विन विन सिचुएशन हो सकती है। एक तरफ हमने एनवायरनमेंट को भी बचा लिया और दूसरी तरफ हमने इथेनॉल को भी बना लिया, इथेनॉल डिस्टिलेशन प्लांट्स में इसका यूज़ कर लिया एज अ रॉ मटेरियल, ठीक है। एक हम कह सकते हैं कि इनपुट की तरीके से, इनपुट मेथड की तरीके से, इनपुट प्रोडक्ट के तरीके से इथेनॉल डिस्टिलेशन प्लांट्स में इसका यूज़ भी कर लेते हैं। यूज़ करने से हम क्या कर सकते हैं, विन विन सिचुएशन को अपना सकते हैं और इन्वायरमेंट भी बचा सकते हैं। रॉ मटेरियल कौन कौन सा होता है? वीट है, पैडी है, मेज एंड शुगर केन। इन सारी फसलों से जो भी प्रोडक्ट्स निकलते हैं, रॉ मटेरियल मिलता है, उसको हम लोग यूज कर सकते हैं अपने एथेनॉल प्रोडक्शन के लिए। तो these crops are used for the ethanol production. ठीक है, ये ऐसा पंजाब स्टेट में ये पैदा भी की जाती हैं और इनका जो भी बाई प्रोडक्ट्स होते हैं उनका यूज किया जा सकता है इथेनॉल प्रोडक्शन में। इंडस्ट्री का इंटरेस्ट है और 25 इंटाइटल्ड एंटिटीज जो है वो इंटरेस्टेड भी हैं इसमें, एंड 4 इन पंजाब। हमारे भारत देश में कितनी है? 200 प्लांट्स हैं पूरे भारत देश में, उनमें से 4 हैं पंजाब में। And we have the scope also, Punjab में 4 से ज़्यादा का स्कोप भी है because we have the input in a great number. बहुत बड़ी मात्रा में हमारे पास इनपुट आता है, जो रॉ मटेरियल मिलता है इन सारी फसलों से बहुत ज़्यादा मिलता है, which can be use for the ethanol production. And हमारे पंजाब स्टेट में कितने हैं? 4 ही हैं प्लांट्स, पूरे भारत में 200 हैं। तो अभी हमारे पास स्कोप भी बहुत ज़्यादा है बढ़ाने का। Potential to increase the capacity to 775 crore litre, ये बहुत बड़ी मात्रा में जो इथेनॉल प्रोडक्शन होगा वो हो सकता है हमारे पंजाब राज्य में, काफ़ी ज़्यादा कैपेसिटी इंक्रीज करने की इसमें है, एक्सपेंशन करने की। Saving rupees thirty thousand crore in the foreign exchange, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। फॉरेन एक्सचेंज, फॉरेक्स रिजर्व्स जो है वो हमारे सेव हो सकते हैं, 30,000 करोड़ रुपीस हमारे सेव हो सकते हैं अगर हम लोगों ने इसको बढ़ा लिया। 4 जो है उनको अगर और भी बढ़ा दिया एंड कैपेसिटी कितनी बढ़ जाएगी, 775 करोड़ लीटर्स की कैपेसिटी इंक्रीज हो सकती है पंजाब स्टेट में फ्यूचर एक्सपेंशन के तौर पे। And it will save the foreign exchange, forex reserve हमारे भारत देश के इसमें सेव हो जाएंगे। ठीक है, तो we have the four, we have 4 in Punjab and total we have 200 plants in India. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The question says at which annual group meeting of the All India Coordinated Research Project, project at which All India Coordinated Research Project on Rice was PAU, Punjab Agricultural University, recognized? Punjab Agricultural University was recognized. ठीक है, तो at which annual group meeting कौन सी थी वो? 55th थी, 57th थी, 59th थी या फिर 61st थी वो एनुअल मीटिंग? तो we have 4 options here. All India Coordinated Research Project किस पे? ऑन राइस, चावल की फसल पे। ये कौन सी थी इसमें? We have 4 options, you can choose the correct option. I will tell you the correct option. Correct option here is C option, 59th, C option. Punjab Agricultural University recognized at the 59th annual group meeting of the All India Coordinated Research Project on Rice. 59th.
C option here is correct. Fifty ninth solution देखते हैं इसका। फिफ्टी नाइन्थ हो गया ये वाला पार्ट। एंड डेवलप्ड, uh, ये होता क्या है इसमें, कंट्रीब्यूशन क्या है इसके, डेवलप्ड शॉर्ट ड्यूरेशन। हमारा जो मेन एम होता है, मेन एम ये होना चाहिए कि वो शॉर्ट ड्यूरेशन की क्रॉप हो, राइस क्रॉप हो। इसके अलावा भी बहुत सारी क्रॉप्स रहती हैं, बट राइस क्रॉप की बात कर लेते हैं। शॉर्ट ड्यूरेशन की क्रॉप होनी चाहिए। शॉर्ट ड्यूरेशन का मतलब है उसको ज़्यादा समय नहीं लगना चाहिए परिपक्व होने के लिए, ठीक है, डेवलप होने के लिए उस फसल को ज़्यादा समय ना लगे। तो कम समय में अगर वो डेवलप हो जाती है तो नेक्स्ट जो फसल है उसको भी साइकिल जो है वो बढ़ाया जा सकता है और कम समय के बाद में नेक्स्ट फसल लगा, लगा सकते हैं उसमें। साथ ही दूसरी एक प्रायोरिटी होनी चाहिए हाई यील्डिंग। हाई यील्डिंग मतलब जो प्रोड्यूस है इसका वो ज्यादा होना चाहिए, प्रोड्यूस जो है it should be high, उत्पादकता जो है it should be high, उत्पादकता it should be high. Short duration मतलब कम अवधि, कम अवधि की क्रॉप होनी चाहिए, अवधि मतलब समय की क्रॉप होनी चाहिए। साथ में ये डिजीज रेजिस्टेंट भी होनी चाहिए। डिजीज रेजिस्टेंट मतलब बीमारियों को की के को सहन करने वाली क्षमता इसमें होनी चाहिए, जो राइस की वैरायटी है इसमें, ठीक है, उसी की बात की जा रही है। फिफ्टी नाइन था इसमें। Varieties like P R one twenty six and P R one thirty one cover seventy percent of the Punjab rice cultivation. Important है ये चीज़, जरा इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, कौन सी राइस की वैरायटीज हैं, P R one twenty six and P R one thirty one. ये है लगभग सत्तर प्रतिशत एरिया को कवर करती हैं पंजाब में राइस कल्टीवेशन के लिए, ठीक है। These are the varieties of rice, ये these are the varieties of rice, P R one twenty six and P R one thirty one, they cover seventy percent of Punjab rice cultivation, ठीक है। चलो ये वाला पार्ट हो गया, it was fifty ninth, right, fifty nine C option. Next question पे आते हैं हम लोग। Next question is which act was which act was amended by the Punjab government recently? कौन सा ऐसा एक्ट है जिसको अमेंड किया गया था, जिसका इसमें संशोधन किया गया था to improve the registration process. Registration process को इंप्रूव करने के लिए कौन सा एक्ट था जिसको इंप्रूव किया गया था, जिसमें कि अमेंड किया गया था, ठीक है, जिसमें संशोधन किया गया था। We have four acts here, the Companies Act 2013, the Registration Act 1908, the Transfer of Property Act 1882, and we have the D option, the Indian Contract Act 1872. Transfer of uh, Property Act 1882. ठीक है, तो we have four options here. You can guess, easily guess which option is correct uh, here. You can choose the correct option. I'll tell you the correct one. Punjab government ने अमेंड किया था, अमेंड किया था रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए प्रॉपर्टी रिलेटेड जो रजिस्ट्रेशन होते हैं उन सब के लिए बात है ये। B option here will be the correct option. The registration act 1908 की बात की जा रही है यहाँ पे। B option, you will see the correct option here is B and solution is Punjab government ने अमेंड किया था, संशोधन किया था, संशोधन किया था किसमें, द रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 में, रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 में to improve the registration process, registration process को इंप्रूव करने के लिए, ठीक है, प्रॉपर्टी रिलेटेड रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। इसमें जो अमेंडमेंट्स है वो क्या है, registration of mortgages by deposit of title deeds, ये एक पहला पॉइंट था इसमें, इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट था इसमें जो अपने अमेंडमेंट किए गए हैं उसमें inclusion of sale certificates, sale certificates को भी इंक्लूड इसमें किया गया है, major points. And third one is deletion of sub section 212, sub section 212 of section 17। ये स्पेसिफिक चीजें हो गई हैं, this will I think ऐसा पूछा नहीं जाएगा कभी भी अमेंडमेंट्स क्या हुए हैं, लेकिन फिर भी किस एक्ट में अमेंडमेंट हुआ है वो पूछा जा सकता है, तो वो है registration act 1908 which is written here, registration act 1908, this is important है, प्रॉपर्टी रिलेटेड अमेंडमेंट किया गया है and the Punjab government is responsible for this amendment. ये हो गए अमेंडमेंट्स क्या थे। यहाँ पर देखते हैं क्या होगा इससे, ऑब्जेक्टिव क्या था इसका। ऑब्जेक्टिव था क्लियरर गाइडलाइंस दी जाएंगी इसमें एंड प्रोसीजर, प्रोसीजर को एक स्ट्रीमलाइन करना है, जितना भी प्रोसेस होता है रजिस्ट्रेशन के लिए इसको, इसमें गाइडलाइंस को क्लियर किया गया है, साथ ही साथ इसमें प्रोसीजर्स को भी इंप्रूव किया गया है, क्लियर किया गया है। साथ में एफिशिएंसी को इन्हांस करना एक मेजर रिक्वायरमेंट थी, इस पर भी काम किया गया है। पंजाब गवर्नमेंट ने सबसे पहले इसको भी ध्यान में रखा है। एफिशिएंसी को इन्हांस करना, बढ़ाना, ये एक मेजर प्रायोरिटी थी। Third is reduce confusion and streamline interactions, ठीक है, कंफ्यूजन का पार्ट ये बहुत ज़्यादा परेशान करता है लोगों को, आम जनमानस को, क्योंकि समझ नहीं पाते हैं इस प्रोसेस को। तो इस चीज़ को जो कंफ्यूजन क्रिएट होता था इस प्रोसेस में, उसको भी स्ट्रीमलाइन किया गया है, कंफ्यूजन हटाया गया है और जितने भी इंटरेक्शंस हैं उनको हम कह सकते हैं ट्रांसपेरेंसी ज़्यादा इसमें लाई गई है, ठीक है, ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी जो है ये लाई गई है इस पूरे प्रोसेस में। तो कौन सा एक्ट था, रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 वाला था, ठीक है। तो हमारे आज के जितने भी पंजाब राज्य के current affairs थे जून मंथ के, वो यहाँ पे समाप्त होते हैं। आप लोग बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये वाला वीडियो। I hope आप सभी लोगों को बेटर लगा होगा। और जो भी current affairs होते हैं वो सारे आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट भी हैं। साथ साथ आप अपने आप से भी कुछ current affairs को कवर करते चला करिए, ठीक है। हम तो अपनी तरफ से प्रोवाइड करेंगे ही करेंगे, सोल्यूशन भी आपको प्रोवाइड करेंगे। और एक जो आ, वो होता है ना कि मेजर जो चीज़ें होती हैं आपके एग्जाम के लिए, वो हम आपको प्रोवाइड करते हैं। जैसे आपने देखा होगा कई सारे ऐसे current affairs थे जो कि पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी से रिलेटेड थे, तो आप समझ पा रहे होंगे कि किस पर फोकस रहता है गवर्नमेंट एग्जाम्स का भी और गवर्नमेंट में जो आयोग के जो क्वेश्चन पेपर्स बनते हैं उनका भी, कमीशन के जो क्वेश्चन पेपर्स बनते हैं उनका भी। तो I hope आप सभी लोगों को सही लगा होगा, आप, आप लोगों ने टेस्ट भी किया होगा अपने आप को कि आपकी current affairs की नॉलेज अभी तक कितनी थी, क्योंकि मैंने आपसे बोला था कि वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और उसके बाद आप लोग अटेम्प्ट करिएगा। हमने डिस्कस भी किया इसके बारे में। मिलते हैं अगले वीडियो में, नेक्स्ट मंथ का जो भी current affairs होगा उसमें हम लोग मिलेंगे और वो भी ऐसे ही डिस्कस करेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के जरिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।